जय श्री कृष्णा फ्रेंड्स, राधे राधे। कैसे हैं आप सभी? और आप सभी को जन्माष्टमी पूजा की बहुत बहुत शुभकामनाएं। फ्रेंड्स, जन्माष्टमी के दिन लड्डू गोपाल का जन्म कराया जाता है और कहते हैं कि खीरा से जन्म कराना बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। तो अगर आपके यहाँ लड्डू गोपाल छोटे से हैं तो आप खीरे को काट कर लड्डू गोपाल को उसमें रखकर उनका जन्म करा सकते हैं। लेकिन अगर आपके यहाँ लड्डू गोपाल बड़े हैं तब उनका जन्म हम कैसे कराएं? तो चलिए आज की वीडियो इसी विषय पर है। तो फ्रेंड्स, लड्डू गोपाल को जन्म कराने के लिए सबसे पहले हम कुछ फूल और पत्ते लेंगे। उसके बाद लड्डू गोपाल को जन्म कराने के लिए आप कोई बांस का टोकरी हो या घर में पीतल की थाली हो, आप वो भी ले सकते हैं।
और
मैं यहाँ पर पीतल के थाली में आप लोगों को कृष्ण भगवान को जन्म करा के दिखाने जा रही हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैं कुछ फूल ली हूँ, कुछ पत्ते हैं। पत्ते क्या चीज़ का है, तो पत्ते आप कोई भी प्लांट का ले सकते हैं, आप पान के पत्ते भी ले सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे बरगद के पत्ते ली हूँ।
आप
मनी प्लांट के भी पत्ते ले सकते हैं। तो इस तरीके से जो है ना आप डाले को बहुत सुंदर से फूलों से सजा दें। तो देखिए इस तरीके से जो है ना मैं अच्छे से फूलों से सजा दी हूँ। उसके बाद देखिए इसमें जो है ना हम अपने बाल गोपाल को, लड्डू गोपाल को, कान्हा जी को हम इसमें सुला देंगे।
और
ये आपको करना कब है, तो ये जन्माष्टमी के दिन आपको सूर्यास्त के बाद करना है। सुबह आप जो भी रूटीन है आपके लड्डू गोपाल का, आपका पूजा का, सेम वही रूटीन आपका रहेगा। और शाम के समय जब सूर्यास्त हो जाता है उसके बाद आपको लड्डू गोपाल को छुपाना होता है। तो देखिए इस तरीके से ना आप अच्छे से फूलों में जो है ना वो लड्डू गोपाल को आप इस तरीके से ढक कर रखें। और लड्डू गोपालों को फूलों की खुशबू बहुत ज़्यादा पसंद है, तो इनको अभी हम मंदिर के पास ही रहने देंगे। और साथ में हम एक खीरा और एक रुपये का सिक्का साथ में हम रख देंगे। अब ध्यान रखना ये है कि इसे हमें हिलाना डुलाना नहीं है जब तक कि इनका जन्म ना हो जाए। इसके बाद जन्म के बाद लड्डू गोपाल को पंचामृत से स्नान कराया जाता है। तो यहाँ पर देखिए हमें एक पीतल की थाली ले लेनी है और उसमें हम चंदन से इस तरह से स्वास्तिक बना लेंगे और इसको हम फूलों से सजा देंगे। अब लड्डू गोपाल को जन्म कराना कैसे है, तो लड्डू गोपाल का जब जन्म का समय हो जाए, जब जन्म का मुहूर्त हो जाए, तो आपको देखिए इस तरीके से ताली बजाते हुए प्रेम पूर्वक, जैसे कि आ, बच्चे का जन्म होता है हम बहुत ही प्रेम पूर्वक से उन्हें गोद में लेते हैं, उसी तरह से हमें मन के भाव से प्रेम पूर्वक कान्हा जी को अपने गोद में लेने हैं।
और इसके बाद हमें नाल छेदन की प्रक्रिया करनी है। तो जो खीरा और एक रुपये का सिक्का हम रखे थे उसको देखिए इस तरीके से सिक्के से ही हमें खीरे को काटना होता है, जिसको नाभि काटना भी कहा जाता है। तो इस तरीके से इसे सिक्के से ही हमें खीरे को काटना होता है। और ये जो हिस्सा है खीरे का पीछे का, वो आप किसी मिट्टी में गमले में आप दबा दें और जो खीरा है उसे आप प्रसाद में वितरण कर दें। उसके बाद लड्डू गोपाल को हमें पंचामृत से स्नान कराना है। तो सबसे पहले हम जल से स्नान कराएंगे, उसके बाद हम दूध से स्नान कराएंगे, हम दही से स्नान कराएंगे, शहद से स्नान कराएंगे। तो आप पांच प्रकार से इनको जो है वो स्नान करा दें। और इन्हें आप प्रेम पूर्वक से जो है ना एक छोटे बच्चे की तरह ही आप इन्हें मन में भाव रखते हुए आप इन्हें प्रेम पूर्वक स्नान कराएं। और स्नान कराते समय हम अपने मन में ओम वासुदेवाय नमः मंत्र का उच्चारण करते रहेंगे। अब स्नान कराने के बाद हम इनको नए नए वस्त्र धारण कराएंगे। तो हर साल कान्हा जी का वर्षगांठ मनाई जाती है, इनका जन्म कराया जाता है और इनकी वर्षगांठ के दिन बहुत ही धूमधाम से उत्सव मनाया जाता है। जैसे छोटे बच्चों का वर्षगांठ हर साल मनाई जाती है, उन्हें नए कपड़े पहनाए जाते हैं, तरह तरह के पकवान बनाए जाते हैं, उसी तरीके से लड्डू गोपाल का वर्षगांठ भी मनाया जाता है। तरह तरह के पकवान बनाए जाते हैं, छप्पन भोग लगाया जाता है और इनको देखिए बहुत सुंदर से जो है वो तैयार किया जाता है। तैयार करने के बाद इनको आसन ग्रहण कराया जाता है, इनकी पूजा पाठ की जाती है, उसके बाद इनको झूला झुलाया जाता है। तो इनको पूजा कैसे करनी है, पूजा की विधि क्या है, वो मैं अगली वीडियो में अपलोड कर दूंगी, आप लोगों के लिए देख लीजिएगा। और हमारे कान्हा जी आप लोगों को कैसे लगे प्लीज़ हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो वीडियो देखने के लिए और अपना समय देने के लिए आप सभी को धन्यवाद। आप सभी को जन्माष्टमी पूजा की एक बार फिर से बहुत बहुत शुभकामनाएं।